Hey guys, my name is Virendra Singh, welcome to this particular platform. आज हम बात करने वाले Lotka Volterra मॉडल को कैसे हम बहुत ही आसानी से लर्न कर सकते हैं। तो वैसे इसमें कई सारे कॉन्सेप्ट्स आते हैं, आइसोक्लाइन का कॉन्सेप्ट्स आता है, इक्वेशन आता है। तो मैं पहले ही आपको बता दूं कि अगर आपने Lotka Volterra मॉडल के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं तो शायद ये वीडियो आपके लिए नहीं है। लेकिन अगर आप लॉजिकली और बेसिक्स कुछ जानते हैं Lotka Volterra मॉडल के लिए तो आप with in seconds Lotka Volterra model के ग्राफ को इंटरप्रेट कर सकते हैं और सॉल्व कर सकते हैं। उसी के बारे में हम आज डिस्कस करने वाले हैं कि कैसे ये चीज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको बहुत ही बेसिक सा एक ओवरव्यू दे देता हूं कि Lotka Lotka Volterra मॉडल है क्या और किस तरीके से ये ट्रिक काम करने वाली है। सो ध्यान देने की कोशिश करिएगा, Lotka Volterra model we are going to discuss here. इसमें एक स्पीसीज दूसरे स्पीसीज के साथ जब कॉम्पीट कर रही होती है तो इसमें जो होता है इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन। क्या बोला मैंने? इंटर स्पेसिफिक कंपटीशन के लिए जो होता है ये पर्टिकुलर डिजाइन किया गया है इक्वेशन। इसमें जो है इंट्रा स्पेसिफिक और इंटर स्पेसिफिक दो तरीके के कंपटीशन की बात की जाती है, जिसमें कुछ कोएफिशिएंट होते हैं। सो, कुछ टर्म्स होते हैं, कुछ चीज़ें होती है। जैसा मैंने पहले ही बोला कि अगर आपको बेसिक पता है तो आपको ये वीडियो बहुत ही शॉर्ट और बहुत ही अच्छा लगेगा। अगर बेसिक नहीं पता है तो इसका डिटेल्ड फॉर्म मैं Unacademy पे पढ़ाता हूँ, वहाँ पे आप जो है मुझसे लर्न कर सकते हैं। सो, देखिए ये है स्पीसीज वन और ये है स्पीसीज टू। ध्यान दीजिए, अगर स्पीसीज वन का जो मैं नंबर बोलूं कि इसका जो पॉपुलेशन साइज है वो है एन वन और स्पीसीज टू का पॉपुलेशन साइज है एन टू। स्पीसीज वन का कैरिंग कैपेसिटी जो है वो के वन है, इसका कैरिंग कैपेसिटी जो है वो के टू है। अब स्पीसीज टू जो अब इनहिबिट यानी कंपटीशन कर रहा है तो कंपटीशन में जो रिलेशन होता है वो होता है माइनस माइनस, मतलब वन एंड टू दोनों एक दूसरे पे नेगेटिव यानी कि नेगेटिव इफेक्ट शो कर रहे होंगे। तो वन नेगेटिव इफेक्ट शो करेगा कुछ सी भी तरीके से इस पे, तो इसको हम बोलते हैं अल्फा टू वन, मतलब वन जो है दूसरे पे जो है वार कर रहा है। जैसा कि मैं बार बार कहता हूँ कि आदमी जो है आजकल दुनिया में लोग पीछे से वार करते हैं ना, ऐसे ही यहाँ पे भी पीछे से वार होने वाला है। वन अल्फा टू वन मतलब जब भी अल्फा टू वन लिखा रहे इसका मतलब है कि दैट निगेटिव इफेक्ट, इसका मतलब होता है दैट निगेटिव इफेक्ट जो है वो निगेटिव इफेक्ट है आपका किसका, one on two, one on two ये होता है। और अल्फा अगर वन टू लिखा रहे तो इसका मतलब होता है नेगेटिव इफेक्ट यानी कि कॉम्पिटिटिव इफेक्ट जो है वो है और negative effect, competitive effect of two on one. So जब वन ऑन टू करेगा तो अल्फा टू वन बोलेंगे और टू वन पे करेगा, एरो देखिए दूसरा पहले पे कर रहा है तो इसको बोलेंगे अल्फा वन टू। अल्फा वन टू को जनरली अल्फा भी बोलते हैं, अल्फा टू वन को जो है बीटा भी बोलते हैं। कुछ इस तरीके से कभी-कभी नोटेशन जो होता है वो चलता रहता है। अब सवाल ये उठता है जब भी यहाँ पे स्पीसीज टू वन इस पर्टिकुलर कैरिंग कैपेसिटी यानी कि वन के कैरिंग कैपेसिटी को कम करने की कोशिश करेगा, कैरिंग कैपेसिटी कुछ भी है, मान लीजिए स्पीसीज वन की फॉर एग्जांपल सौ है तो स्पीसीज टू चाहेगा कि मैं कम करूं कम करूं कम करूं, इसलिए वो क्या करेगा कि यहाँ पे के वन की कैरिंग कैपेसिटी को कम करना चाहेगा, किससे, अल्फा से। के वन की कैरिंग कैपेसिटी को कम करना चाहेगा अल्फा से, और वन जो है के टू की कैरिंग कैपेसिटी को कम करना चाहेगा बीटा से, क्योंकि ये निगेटिव इफेक्ट है तो के टू की कैरिंग कैपेसिटी कम करना चाहेगा बीटा का। तो के वन जो नेगेटिव इफेक्ट शो करेगा बीटा पे यानी कि के टू पे, वो इस तरीके से करेगा, और के टू जो करेगा वो आपके इस तरीके से करेगा के वन बाई अल्फा। सो एक बार फिर समझिएगा कि N one is the population size, population size है आपका एन स्पीसीज वन का, पॉपुलेशन साइज स्पीसीज टू का एन टू है। ये है carrying capacity, carrying capacity is the maximum limit of the population, यानी के वन है स्पीसीज वन का, के टू है स्पीसीज टू का। एंड इसके बाद ये जो है K one by alpha, that is negative effect of the K two on the K one की उसकी वजह से के वन की कैरिंग कैपेसिटी घट जा रही है। कोई भी वैल्यू को जब आप किसी भी वैल्यू से डिवाइड करते हैं, अगर वो एक से ज़्यादा है तो ऑब्वियस सी बात है कि वहां पे वो वैल्यू घटने वाली है। सौ को एक से करेंगे तो वन होगा, सौ को अगर आप दो से करेंगे तो पचास हो जाएगा। तो नीचे की वैल्यू जैसे जैसे बढ़ेगी टोटल रेशियो कम होने वाला है। सो कम किस फैक्टर से कर रहा है, वो अल्फा फैक्टर से कर रहा है, दूसरे का निगेटिव इफेक्ट, और पहले का निगेटिव इफेक्ट दूसरे पे देखेंगे तो ये बीटा से कर रहा है, यानी के टू बाई बीटा हो गया, तो इसका निगेटिव इफेक्ट इस तरीके से काम किया है। ये अगर बेसिक समझ में आ गया, पहले नहीं भी पढ़ा होगा तो भी आपको समझ में आ गया है तो अच्छी बात है। अब इसको लेके हम आगे बढ़ते हैं फटाफट। सो सवाल कुल मिला जुला के जनाब इतनी सी है, इस बात को समझ जाना कि एरो में ये पर्टिकुलर आपको बेसिक सा कॉन्सेप्ट चाहिए, एक लॉजिक। अगर आपको कोई भी नॉलेज नहीं है तो भी आपको ये अल्टीमेट वीडियो इतने सिर्फ सिर्फ और सिर्फ पाँच मिनट में पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट जो है दिमाग में फिट हो जाने वाला है कि ये एन वन है। अब जैसे भी, भी किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन में इधर हम बढ़ेंगे एन वन की वैल्यू बढ़ेगी, क्योंकि कोई भी वैल्यू ये जीरो है, ये वन टू थ्री फोर, मतलब जैसे जैसे इस साइड बढ़ेंगे ये वैल्यू बढ़ेगी, वैसे जैसे जैसे ऊपर बढ़ेंगे वैसे वैसे ये वैल्यू बढ़ेगी। ये तो सबको नॉर्मल पता है भैया, तो इसमें क्या ट्रिक है, क्या पर्टिकुलर पंगा है, उसी के ऊपर हम बात करने वाले हैं। सो देखिए कि अगर ये पर्टिकुलर केस में एन वन और इस पे एन वन के केस पे आएगा दो parameter, that is K one and K two by beta, कि के वन अपने ऊपर कितना पॉजिटिव इफेक्ट शो कर रहा है और नेगेटिव फैक्टर इसकी वजह से कितना शो कर रहा है, और इस पे जो आएगा वो आएगा के टू या के वन बाई अल्फा।
मतलब कि इसका पॉजिटिव फैक्टर खुद के लिए कितना है और नेगेटिव फैक्टर जो है दूसरे स्पीसीज पे कितना है, जो कि हमने ये आपको बताया था। यही क्रॉस वैल्यू जो है आपको लेके रखना था। अब इन दोनों में आपको पता है जो वैल्यू जितना दाहिने साइड मतलब राइट साइड इधर होगा उतना मोर होगा, और जो वैल्यू जितना अप होगा उतना ही ज़्यादा होगा। के टू कैरिंग कैपेसिटी है टू की, के वन है वन की, और अल्फा है इनहिबिटरी इफेक्ट, मतलब इस तरीके से ये काम कर रहा है इनहिबिटरी इफेक्ट के तरीके से, और ये इसके तरीके से इनहिबिटरी इफेक्ट का काम कर रहा है। स्पीसीज वन चाहेगा अपने आप को आगे बढ़ाना, स्पीसीज टू चाहेगा अपने आप को आगे बढ़ाना। इसी पे पूरी की पूरी लड़ाई होती है और चार तरीके के रिजल्ट आपको मिलते हैं। कौन कौन से? पहला रिजल्ट होगा या तो स्पीसीज वन जीतेगा, या तो स्पीसीज टू जीतेगा, या तो स्पीसीज जो है वो थ्री जीतने वाला है। सॉरी, स्पीसीज वन एंड टू जो है वो दोनों अनस्टेबल कोएग्जिस्टेंस में जाए, या तो जो है स्टेबल कोएग्जिस्टेंस। यही कहानी है पूरी की पूरी, चार रिजल्ट बनेंगे। चलिए देखते हैं कब कौन सी कहानी बनेगी। सबसे पहला देखिएगा कि यहाँ पे इन्हीं दोनों रेशियो पे इस जगह पे जो आ रहा है K1 की वैल्यू जो है K2 से ज़्यादा, K2 बाई बीटा से ज़्यादा है, मतलब इस एक्सिस पे K1 की कैरिंग कैपेसिटी जो है वो ज़्यादा है। इधर इस एक्सिस पे देखिए अगर राइट साइड में जा रहे हैं मतलब K1 is greater than K2 by beta. The first condition when the K1 is greater than K2 by beta, that simply means K1 is higher. यहां से K1 हायर बता रहा है। दूसरा जो है इस एक्सिस पे देखिए तो K1 by alpha is greater than K2, यहां से भी K1 जो है वो हायर बता रहा है, यानी किसकी कैरिंग कैपेसिटी हायर हो रही है, स्पीसीज वन की। दोनों एक्सिस पे ये रिप्रेजेंट किया जा रहा है K1 by K1 K1, दोनों स्पीसीज K1 को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। दैट मीन्स लॉजिकली ये है कि स्पीसीज वन जो है जीतने वाला है, यानी कि स्पीसीज वन जीतेगा और स्पीसीज टू एलिमिनेट हो जाएगा जनाब। सीधी सी बात है, यही तो है कहानी। बिना आइसोक्लाइन के, बिना किसी चीज के आप आसानी से जो है इस इस तरीके से देख सकते हैं, बिना कुछ, मैं कोई आइसोक्लाइन की बात नहीं कर रहा हूं, कुछ भी नहीं कर रहा हूं, सिर्फ एक्सिस के नॉलेज पे जो लॉजिकल नॉलेज है उसी से आप इंटरप्रेट कर लोगे। ये कंडीशन जहां पे आपका K1 K1 दोनों तरफ ज्यादा होगा वो स्पीसीज वन को जिताएगा और स्पीसीज टू जो है वो कहेगा कि मैं एलिमिनेट हो गया। This is the first condition. Let's see the graph here. दूसरा ग्राफ देखिए, दूसरे कंडीशन में क्या होता है कि व्हेन कंडीशन क्या बनेगा कि यहाँ पे देखिए कि कंडीशन बनता है K2 by beta is greater than K1। इस एक्सिस को देखिए K2 बाई बीटा जो है वो ज़्यादा है K1 से। दूसरा एक्सिस देखेंगे तो वो है K2 ज़्यादा है K1 बाई अल्फा से। यहाँ पे अगर देखा आपने ढंग से, अगर यहाँ पे आपने देखा, ध्यान से देखने की कोशिश करिएगा कि व्हेन अगर आप इस तरीके से यहाँ पे देखने की कोशिश करते हैं, Okay fine. So this K two and ये यहाँ तो दोनों तरफ जो है के टू ज़्यादा है। जब के टू ज़्यादा है तो क्या होगा, किसकी कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा है, स्पीसीज टू की। स्पीसीज टू की जब कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा है जनाब तो वो तो जीतेगा ही जीतेगा ना, वो कहेगा मैं ही जीतूंगा। तो सीधी सी बात है स्पीसीज टू विल विन, और अगर ये जीतेगा तो स्पीसीज वन जो है वो एलिमिनेट हो जाएगा। That's the very simple case. Without isocline, सिर्फ ग्राफिकल नॉलेज पे ये काम जो है वो चल रहा है, ठीक है। अब तीसरा कंडीशन देखिए, तीसरे कंडीशन के ऊपर जब हम बढ़ते हैं तो where this is a case of unstable coexistence. Why, ध्यान दीजिए कि ये जो बोल रहा है कि इस एक्सिस को देखिए, ये बोलता है K one is greater than K two by beta. यहाँ पे देखिए के वन ज़्यादा है, here K one is greater than K two by beta, and यहाँ पे देखिए K two is greater than K one by alpha. तो K one is greater than K two by beta and K two is greater than K one by alpha. ये alpha, as you know that alpha and beta are inhibitory effect, ठीक है ना, बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है इनहिबिटरी इफेक्ट। अब यहां पे इनहिबिटरी इफेक्ट जो है, ध्यान दीजिएगा, inhibitory effect is high, inhibitory effect is high. Why high, क्यों मैं बोल दे रहा हूं, इसके लिए थोड़ा सा लॉजिक समझिएगा। सौ बटे एक एंड सौ बटे दो, ठीक है ना। अब देखिएगा कि मैंने ये बोला कि this is like K one मान लीजिए कि सौ है, के वन मान लीजिए सौ है, अगर बीटा की वैल्यू वन होती तो ये बराबर होता सौ के, सौ बाई वन वन होता, लेकिन ये वैल्यू ज़्यादा तब होगी, यानी सौ बाई टू मैंने रखा जहां पे बीटा की वैल्यू टू रख दी, यानी कि देखिए बीटा की वैल्यू ज़्यादा होगी तभी तो इस रेशियो की वैल्यू जो कम होने वाली है। वेरी बेसिक सा पंगा है कि जब डिनोमिनेटर जो है, ठीक है, ध्यान देने की कोशिश करिएगा कि जब मैंने बोला कि डिनोमिनेटर जो है आपका स्पेसिफिकली जब डिनोमिनेटर का कंडीशन बन रहा था कि यहाँ पे जैसे ही डिनोमिनेटर बढ़ेगा वैसे ही ये पूरा का पूरा रेशियो कम होगा, डिनोमिनेटर बढ़ा तो पूरा रेशियो कम होने वाला है। So that is the case here कि डिनोमिनेटर आप बढ़ाएंगे रेशियो कम करेंगे, तो यहाँ पे अल्फा और बीटा ज्यादा है, अल्फा और बीटा ज्यादा है, जब ज्यादा होगा इनहिबिटरी इफेक्ट ज्यादा होगा तो इन पे कोएग्जिस्टेंस स्टेबल हो गया ना अनस्टेबल, अनस्टेबल कोएग्जिस्टेंस होगा। बहुत सीधी सी बात है भैया कि इनहिबिटरी इफेक्ट ज़्यादा, इनहिबिटरी इफेक्ट ज़्यादा मतलब हमेशा इनहिबिशन करने की कोशिश पे रहेंगे, यानी कि कोएग्जिस्ट तो करेंगे लेकिन अनस्टेबल करेंगे। अगर आपने एलिमिनेशन की बात करी थी तो इसमें दोनों ग्राफ देखेंगे, ये स्पीसीज वन और स्पीसीज टू का दोनों पैरेलल चल रहा था। स्पीसीज टू एलिमिनेट हो रहा था तो भी, स्पीसीज वन हो रहा था तो भी दोनों ग्राफ पैरेलल थे, लेकिन को एग्जिस्टेंस के केस में ये ग्राफ इंटर क्रॉस्ड होता है, मतलब बीच में क्रॉस हो रहा है, यहाँ पे एक जगह पे पिन पॉइंट पे कंडीशन आती है, इसीलिए को एग्जिस्टेंस बनता है जहां पे स्पीसीज वन और टू एक साथ एग्जिस्ट कर रहे होते हैं। इसी को इक्विलिब्रियम पोजीशन के नाम से भी जाना जाता है। ये है अनस्टेबल कोएग्जिस्टेंस, जिसमें अल्फा और बीटा की वैल्यू ज्यादा होने की वजह से ओवरऑल रेशियो की वैल्यू कम हो जाने की वजह से ये के वन के टू दोनों ज़्यादा हो गए थे और ये कंडीशन अपीयर हो गया था। इसके बाद the last case that is when the both species exist, इसमें कंडीशन देखिए कि यहाँ पे क्या है, K2 by beta is greater than K1 and K1 by alpha is greater than K2, यानी कि K2 by beta देखिए K1 से ज़्यादा है और ये इससे ज़्यादा है। इसका मतलब क्या है कि ये रेशियो ज़्यादा है K2 by beta का। K2 by beta का रेशियो, अगर रेशियो ज़्यादा है, अगर रेशियो मोर होगा मतलब कि डिनोमिनेटर जो होगा, रेशियो मोर मतलब denominator will be less, denominator less का मतलब है alpha and beta, alpha and beta less होगा मतलब इनहिबिटरी इफेक्ट लेस है। अगर एक दूसरे का इनहिबिटरी इफेक्ट ही लेस हो गया जनाब तो बताइए स्टेबल रहेगा अनस्टेबल? एक दूसरे को इनहिबिट ही नहीं करना चाह रहे हैं तो ये जो इक्विलिब्रियम पॉइंट होगा वो स्टेबल हो जाएगा। तो ये है स्टेबल कोएग्जिस्टेंस। तो यही चार तरीके की कहानी है जिसके कंक्लूजन पे ले आने के लिए मैंने आपको चार किस्से बता दिए। ये सारा बिल्डअप मैंने किया है सिर्फ एक छोटा सा रेशियो पिन पॉइंट लाने के लिए। वो रेशियो पिन पॉइंट है आपका ये। So that is the quick revision. Try to understand. Ultimately the trick of Lotka Volterra model within 5 seconds में सिर्फ एक्सिस देखिए, एक्सिस देखिए अगर K1 K2 by beta से ज़्यादा है और K2 जो है वो K1, K1 by alpha जो है वो K2 से ज़्यादा, दोनों तरफ अगर K1 है तो स्पीसीज 1 जो है वो विन करेगा और 2 जो है वो एलिमिनेट होगा, ठीक है ना, ये हो जाएगा भैया। अगर दूसरा देखिए K2 by beta ये N1 axis का है और ये N2 axis का है, अगर K2 by beta K1 से ज़्यादा हो और K2 जो है K1 by alpha से ज़्यादा हो तो स्पीसीज 1 जो है वो एलिमिनेट होगा, एलिमिनेट होगा और 2 जो होगा वो विन करेगा। बहुत सीधी सी एक्सिस देखा बस आपने। अगर K1 ज़्यादा है K2 by beta से और K2 ज़्यादा है K, K1 by alpha से, दोनों तरफ अल्फा वाली रेशियो की वैल्यू कम है, इनहिबिटरी इफेक्ट की वैल्यू ज़्यादा हो जाएगी, इसीलिए ये अनस्टेबल कोएग्जिस्टेंस में चला जाएगा जनाब। बहुत ही सिंपल सा केस है। और अगर दोनों वैल्यू यानी K2 by beta is greater than K1, ये K1 by alpha is greater than K2, यानी कि ये रेशियो की वैल्यू ज़्यादा हो गई मतलब इनहिबिटरी इफेक्ट की वैल्यू कम हो गया, तो ये स्टेबल कोएग्जिस्टेंस में चला गया।
अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो जनाब कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और ऐसे ट्रिक्स चाहिए तो और भी बताइए, मैं लेके आता रहूँगा। सिर्फ एक्सिस देख के Lotka Volterra Model के कंक्लूजन पे पहुँच सकते हैं विदाउट ड्राइंग एनी लाइक कोई भी आइसोक्लाइन ड्रॉ करने के बजाय। सो अच्छी लगी ज़रूर बताइए, दोस्तों तक शेयर करिए, और अगर icmr के फ्री कोर्सेज चाहिए eLearnam पे जुड़िए, और अगर CSIR पढ़ना है मुझसे तो Unacademy पे जुड़िए, रेफरल कोड यूज़ करिए Viren to get the ten percent discount, and GATE ICMR DBT and all के लिए मैं eLearnam पे पढ़ाता हूँ। तो thank you so much guys for watching, have a great day, bye bye, take care.